गुद्बारिंग फ्रेंड से बाइफिट स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल पे मैं हूँ दश्रे सिंग जोधपूर आइसान से आज मेरे साथ मेरे पुराने स्टुडेंट है संजे जिनका पिसली वाद जोधपूर में था और इन्होंने फीजिकल क्लियर किया था तो आज हम इनके से फीजिकल के बारे में पूचाएंगे तो जिनका भी जोधपूर में फेस्टू है उनके लिए प्लस जिनका कहीं पे भी ऐरफोस का फेस्टू है उनके लिए काफी मददगार रहेगा क्योंके पास एक फीजिकल का एक्स्पिरेंस है और मजे की बात यह भी रंणिंग में इनकी टैमिंग जो थी वो लगबग साड़े साथ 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 पैतालिस आरी थे और उसके बाउद भी फेस्टू इनका काफी अच्छा रहा चले संजे आपका स्वागत है जैंद एर्वन चले संजे मुझे बताईए कि फेस्टू में आपने सुबह कितने कितने बजे उन्होंने दोड़ाने स्टार्ट किया सम्टिंग से बजे रंणिंग स्टार्ट होगी थी हमारी पास से च्छे के बीच में क्या होए डॉक्मेंटेशन हुआ तो उन्होंने क्या क्या किसी बंदे को बाहर निकाला या किसी बंदे के पास अगर कलर पेंड नहीं कार्ड दोनों कलर पिंट में और अधार कार्ड और यह कि नो रिस्क रिटिफिकेट इस चार डॉक्मेंट लेकर अंदर बुलाया हमको तो उनके अकोडिंग वह अपने डॉक्मेंटेशन हुआ और फिर जिनके पास या तो उनके डॉक्मेंट मंगवा दिये या फिर दूसरी डॉक्मेंट के अकोडिंग उनको ले लिया गया अंदर बाग किसी को नहीं निकाला देखे ये Air Force की बहुत अच्छी चीज है उनका काफी सपोर्ट रहता है आपको लास्ट तक कि वो समझते है कि 12 पास बच्चा है ग्रामी नीरे का बच्चा है आज ही आया है तो इसके घर में काफी चुनोतिया है तब ही इस एज में जॉब के लिए आ रहा है बाकि इस एज मे हर कोई इंजॉइ करना चाहता है कॉलेज लाइब जीना चाहता है तो ये Air Force को मैं चीज के लिए सपोर्ट करता हूँ कि इस चीज के लिए मैं मानता हूने कि जबी भी इस चीज को मैंने देखा है बच्चों को लेकि उनका एक सॉफ्ट कॉर्णर रहता है वो भी चाहते है लास तक चाहते हैं कि बच्चा दिल से वो चाहते हैं कि बच्चा आगे जाए वो आपको पूरा सपोर्ट रहता चाहिए जीडी हो चाहिए फिजिकल हो अब बिना त्यारी जाएंगे आप टूटल लग पर डिपैंड करेंगे बार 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 बगवान के स्टेटर लगवान टाइम बेस्ट होता है लेकिन रूड पर एक तो आपको टाइम वेस्ट ने होता कि पाँ वापिस आपके जल्दी उड़ते हैं प्लस आपको सीधा दोड़ना आता है तो आप लोग कितने जने दोड़े थे उन्होंने सो मैं से कितने बच्चों ने रनिंग क्लियर करें सो मैं 90 जने लगबग पास होगे थे रनिंग में जो बचे 10 बंदे थे वो रुके थे या फिर वो करनी पाय या बीच में रुक गे थे वो दस मैं से 45 ऐसे थे जो रुक गे थे बीच में और 45 जने पहुंचे थे लेकिन वो सई टाइम पर नहीं पहुंच पाई तो चाहरी के गए थे तो सो के रनिंग करने के बाद 90 क्लेर किया फिर नेक्स स्टेप क्या होता है और पुसप में जो रनिंग करके आए उनुसब को एक जगा बैटा देते हैं फिर पचास-पचास के अलग बैच बन पुश्प आपकी कितने बजे होई उस अमारे लगबग 6 ब उनको एक्स्ट नंबर तो सुब जब डॉक्मेंटेशन होता तब आपको मिल जाते हैं तो इसमें आपके जब आप गए तो पचाज नों का बैच बनाया था फेस्ट पुश्प के लिए तो पचाज नों पर कितने लोग निगरानी रख रहे थे पुश्प में पचास के बै तो पुश्प में आप किया सिजिस्ट करते हैं कुछ लोग कहते हैं कुछ लोग कहते हैं बीच में रहने से फाइदा रहता है कुछ लोग केते हैं साइड में रहने से आप जादा jam होगे आपका क्या feedback रहा ऐसा कुछ नहीं होता आप पचास देने हो तो लग्सक देने आपके खड़े हैं निगराने के लिए तो आप मान लीजी पचास में उनकी निगाए तो सब पे रहेगी पांच बंदे पे एक बंदा देखते हैं तो साइड में उने से बीच में उने से परक कुछ नहीं बढ़ने वाला आपकी position सही है और आप उनको सही से सुन पा रहे हो जैसे वह आप बोलते है तो आप होना है डाउन बोलते है डाउन होना है कितने दूर वो खड़े रहते हैं अपन से जश्ट पास में पांच फिट के एरिया में तो इसमें कुछ होल्ड कर स्कॉड में किते एक बच्चे बाहर निकले स्कॉड में ज्यादा नहीं फिर भी पांच से बच्चे स्कॉड में बाहर हुए थे पैटीस कितने का बैस था इसमें पचास की बैस था और वो लास्ट तक पचास का रहता है वसमें से लगबख 25 से 30 जने पास हो वे थे बुरे उसके बाद से टप करे मैं किते हैं कि जनने बाहर निकालते हैं Hence जिन्होंने maior वह होते हैं जनके ज्यादा नरवस होते हैं या पर वह साई-स पोजिसिंगा जिघान नहीं रख़ाते हैं वह उनला कि जिन्णोंने फेस two की त्यारी सिरिस नहीं करिये, गंबीरताचे नहीं करिये, मौच करिये, उनके लिए खतरह बाकि Air Force मैं मानता हूँ कि Medical और GD और Physical देखे, Physical और GD पूरा अपने हाथ में, Medical अपने कह सकते हैं, बगवान के हाथ में, लेकिन GD और Physical अगर आपने मेहनत करिये, हमने देखा हैं, बच्चे पूरी तरह स्लेक्ट हुए, तो जोदपूर के बारे में काफी अफ़ा हैं, कि जोदपूर में काफी टफ रहता है, आपका फिडबेक कैसा राज जोदपूर को लेके? स्टाप भी ज़्यादा सपोर्ट ही रहता है अपने, आप उनको ज़्यादा नर्वस नहीं होना, अकर बहुत चांस कोई नर्वस हो भी जाता है, तो स्टाप भी उनको सपोर्ट करते हैं, ऐसा नहीं है कि उनको दमका दिया, कि साइड हो जाओ, ऐसा कुछ नहीं हो, सपोर् इसको नौर्मल फैमिली से गाहों से उसके पिदाजी में या उसके घर में फैनेसिल कंडिशन इतनी अच्छी निये कि वह आगे कॉलेज की लाइफ इंजॉय करेंगे इस मोर में हरको इंजॉय करना चाहता है तो उनका पूरा सपोर्ट रहता है तो फेस्टू में आप यह मान को जैसा बताते हैं वैसा ही करना है और जो अपन पहले कैसे करते तो अब हम में नहीं करना है जो अभी उन्होंनों जो बता दिया वो सेंटू जो नॉर्मल आपन बार्मल होता है पर वह क्या है कोई मतलब चेस्ट को टच कर देते हैं किसी की गुड़ने टच होते हैं तो व सब्सक्राइब करेगा तेंकि फॉर वाचिंग तेंक यू